Okay students, आपको थोड़ा सा और जानकारी दे दूं कि किस तरह से टीचर आपको व्हाट्सअप करेंगे और उसके बाद आप जो है वहाँ से कॉपी करके क्लास कोड को अपनी पेपर को कैसे पाएंगे। तो ये देखिए, मैंने एक एग्जांपल सेट किया है। किसी ने मुझे ये देखिए टीचर के तौर पे भेजा है पासवर्ड, तो मैं इसे कॉपी कर ले रहा हूँ। ठीक है, जैसे व्हाट्सएप में जाके आप कॉपी करते हैं, मैंने कॉपी किया। अब कॉपी करने के बाद आप जाएंगे google classroom में। google classroom में चले गए हम। अब google classroom में जाने के बाद ये जो प्लस वाला साइन था, हमको ज्वाइन करना है, यहाँ कक्षा में शामिल हो, तो ज्वाइन वाले को हमने क्लिक किया। अब ज्वाइन वाले को क्लिक किया, यहाँ पे देखिए कोड मैंने यूँ पेस्ट कर दिया, लॉन्ग प्रेस करके पेस्ट करके अब ज्वाइन करिए, शामिल हो जाइए। अब मैंने जैसे ही ऐसा किया, देखिए अब मैं क्लास में आ गया। अब क्लास में आ गया तो उसके बाद यहाँ पे देखिए पेपर दिया हुआ है। मैंने पेपर नहीं बनाया है, आपको समझाने के लिए केवल ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ये मैंने एक असाइनमेंट इसमें अटैच किया। अब ये आपका पेपर है मान लीजिए। अब इसे ओपन आप जब करेंगे तो ये देखिए आपका पेपर कुछ इसी तरह से आएगा। तो उसमें जो भी क्वेश्चन आंसर दिए रहेंगे आप उसको अपनी कॉपी पर अच्छे से लिखेंगे। लिख लेने के बाद जो भी समय आपको दिया गया उतने समय में आप अपने कॉपी पर एक एक क्वेश्चन का आंसर लिख पाएंगे। आप इस क्वेश्चन पेपर में किसी तरह का बदलाव नहीं कर सकते। और जब आप क्वेश्चन पेपर कंप्लीट कर लेंगे तो उसके बाद उसके बाद आप क्या करेंगे, अपनी लिखी हुई कॉपियों का फ़ोटो क्लिक करके उसका पीडीएफ बनाएंगे। और पीडीएफ बनाने के बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ एक ऑप्शन है अटैच, अटैच देख रहे हैं, ये नीचे रहता है इस तरह से। जब आप अपना पेपर कंप्लीट कर लेंगे, यहाँ से जब आप कंप्लीट कर लिए अपना वर्क, आपने क्वेश्चन देखा और अपनी कॉपी पर आंसर लिख लिए आप। अब आंसर लिख लेने के बाद अपनी कॉपी का आपने पीडीएफ बना लिया। अब पीडीएफ बनाने के बाद देखिए यहाँ से आप बैक जाएंगे, यहाँ पर इस एरो को आप ऊपर की ओर शिफ्ट करेंगे तो यहाँ अटैचमेंट है। अब इस अटैचमेंट में आप जाएंगे और आपने जो फाइल सेव की है, पीडीएफ फाइल अपने लिखी हुई कॉपी का, उस फाइल को सर्च करेंगे। आप सर्च करेंगे तो आप सर्च करके उस फाइल को सिलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैंने ये मान लीजिए मेरा आंसर है, मैंने सिलेक्ट किया। अब फाइल सिलेक्ट हो गई। अब यहाँ पे आप कुछ नाम भी दे सकते हैं जो फाइल आप भेज रहे हैं, ताकि पता रहे। जैसे मैं राजू नाम से कमेंट कर रहा हूँ, राजू सिक्स ए वन।
सिक्स ए वन कर दिया। सिक्स ए वन के किसी बच्चे ने भेजा और इसे टिप आपने इस तरह करके, अब इसके बाद आप क्या करेंगे, इसे जो है आपका अटैच हो गया फाइल। अब आपके टीचर उसे आसानी से देख सकते हैं। ये हो गया, सबमिट कर दिया गया। अब सबमिट हो जाने के बाद अब आपका काम ख़त्म। अब आपकी कॉपी आपके टीचर के पास पहुंच गई। अब आपकी ज़िम्मेदारी टीचर की है कि वो उस कॉपी को डाउनलोड करे और चेक करे। तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से अपने लिखी हुई कॉपी का जो पीडीएफ बनाएंगे उसे अटैच कर लेंगे अपने classroom में। आपको मैंने बता दिया कैसे आप पेपर देखेंगे और कैसे अपनी लिखी हुई कॉपी का पीडीएफ बना के उसे अटैच करेंगे। पीडीएफ कैसे बनता है, आपके पास जो है बहुत बहुत से एप्लीकेशन आते हैं गूगल स्टोर रूम से। आप जो है इस तरह के कोई भी जो है एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करके अपने द्वारा क्लिक की गई फ़ोटोज़ की पीडीएफ बना लेंगे और उसे फिर इसमें अटैच कर देंगे। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करें, कमेंट करें। Thank you.